बियुल्फ राक्षस को मार देता है, उसका बदला लेने के लिए उसका हाथ उखाड़ देता है और उसका हाथ उखाड़कर राजा के सिंहासन के ऊपर, जैसे लोग शेरों को मारकर उनकी खालों को टांगा करते थे अपने सिंहासन पर अपनी ताकत और सामर्थ्य का प्रदर्शन करने के लिए, उसी तरह से वह उसके हाथ को राक्षस के मार करके राजा के ऊपर टांग देता है। और वह इस बात का प्रतीक था कि बियुल्फ ने उसको अपनी शक्ति प्रदर्शन के द्वारा उसको मार दिया था। अपनी ग्रिप में उसके हाथ को नहीं छोड़ता है और इतनी टाइट ग्रिप होती है उसकी कि वह उसका हाथ उखड़ कर हाथ में आ जाता है और वह जाकर समुद्र में इंडल्ज हो जाता है मरने के लिए। वह सीधा समुद्र में जाकर अपनी मां के पास पहुंचता है और फिर अगली रात उसकी मां, जबकि ये लोग खुशियां मना रहे थे अपनी जीत का, अपनी विक्ट्री का, अपने अपने उस कार्यक्रम का जो खुशियां मना रहे थे, शराब पी रहे थे, गाने गा रहे थे, स्टोरी सुना रहे थे और बहुत सारी बातें कर रहे थे, हर प्रकार से वो खुशियां मना रहे थे और उन खुशियों पर तुषारापात हो जाता है जब नॉक करती है हॉर्टर के दरवाजे को उसकी मां बदला लेने के लिए, वेंजियंस लेने के लिए उसकी मां का आगमन होता है। Beowulf plunges into the horrible place while his companions wait for him. वह उसकी मां का पीछा करते हुए उसके स्थान तक जाते हैं। ऑन the शोर, किनारे पर समुद्र के, फॉर अ लॉन्ग टाइम अपने मित्रों को बाहर, अपने कंपेनियंस को बाहर छोड़कर वो अंदर जाता है लंबे समय तक। He sinks into the flood, उस बाढ़ में वो डूबा रहता है। Then he reaches bottom, फिर वो नीचे जमीन में, तलहटी में, नादिर में पहुंच जाता है। Grendel's mother rushes out upon him, और वो बहुत तेजी से उस पर हमला करती है। And drags him into the cave, और उसको घसीट कर ले जाती है अपने उस अर्धमानव के रूप में उस गुफा में लेके जाती है। Where sea monster swarms at him from behind, और उसके पीछे बहुत सारे सी राक्षस जैसे कि पहुंच जाते हैं। Gnash grinds his armour with their tusk, और फिर वह समुद्री राक्षसिन उसके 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 टस्क, अपने दांतों के द्वारा उसके जो कवच होता है, आर्मर होता है, उसको वो पीस डालती है, वो नोच डालती है, उसको खत्म कर देती है। The edge of his sword is turned with a mighty blow he deals with the merwip. Merwip मतलब समुद्री चुड़ैल। वह जो समुद्री चुड़ैल जिसके पीछे वो गया था उसको वह अपनी तलवार से बहुत जोरों से प्रहार करता है। But it harms not the monster casting the weapon aside. वह एक तरफ फेंक देती है उस वेपन को हाथ में पकड़ करके, वह बिल्कुल उसको नुकसान नहीं पहुंचा पाता। He grips her and tries to hurl her down. वह उसको पकड़ लेता है और उसको नीचे झुकाकर गिराने की कोशिश करता है, हर्ल डाउन करने की कोशिश करता है, धमाके के साथ नीचे गिराना चाहता है। While her claws and teeth clash upon his corset, Corselet but can not penetrate the steel rings. वह अपने दांतों को उसके सीने पर जकड़ देती है और जोरों से उसको अपने मुंह से वो ताकत लगाती है, लेकिन उसके सीने पर जो स्टील का कवच था वह उसको भेद नहीं पाती है। Can not penetrate the steel rings. She throw her bulk upon him, crushes him down, draws a short sword and plunges it at him, but again he splendid byrnie, byrnie माने कोट, वो जो पहने हुए था कवच, वो जो कटार से प्रहार करती है उसके सीने पर, तो वह कवच को भेद नहीं पाती है, उसकी बारनी को भेद नहीं पाती है, उसके ह्यूबर्क को भेद नहीं पाती, उसके आर्मर को भेद नहीं पाती, उसके कवच को भेद नहीं पाती है वो, और वह उसी की वजह से वह सेव हो जाता है, बच जाता है। He is wearied now, अब वो थक गया था बहुत ज्यादा, एंड ऑप्रेस्ड, और बहुत ज्यादा परेशान हो गया था। Suddenly as his eyes sweeps the cave, जैसे उसकी नजर चारों तरफ गुफा में घूमती है, he catches the sight of magic sword, वहां पर देखता वो जादुई तलवार पड़ी होती है, made by the giants long ago, जो राक्षसों के द्वारा बहुत प्राचीन समय में बनाई गई थी। Too heavy for warriors to wield, उसको एक्सर्ट करना, उसको उठाना, उससे प्रहार करना, ये किसी भी योद्धा के लिए बहुत कठिन कार्य था। स्ट्रगलिंग अप ही सीज्ड, बहुत ही प्रयासों के द्वारा वह उसको पकड़ता है, जकड़ता है उस वेपन को, wields it down, bring down the crashing blow upon the monster's neck, और उस राक्षसनी की गर्दन पर बहुत जोर से प्रहार करता है। It smashes through the ring bones, the mere wolf sea witch falls, वह जो मेयर वुल्फ होती है वो गिर जाती है, उसकी गर्दन पर बहुत तगड़ा प्रहार जब जादुई तलवार से करता है। And the fight is won, और युद्ध जीत लिया जाता है बियोल्फ के द्वारा। फिर से एक राक्षस का मर्डर हो जाता है। The cave is full of treasures, उस गुफा में बहुत सारा खजाना पड़ा हुआ था, but Beowulf heeds them not, लेकिन उसकी तरफ बिल्कुल बियोल्फ ने ध्यान नहीं दिया। For near him lies Grendel, क्योंकि वहीं पर वह हाथ उखाड़ा हुआ राक्षस उसका बेटा पड़ा हुआ था, उसकी लाश पड़ी हुई थी। Dead from the wound received the previous night, एक रात पहले जो घाव लगा था उसकी वजह से उसकी जान चली गई थी। Again Beowulf swings the great sword, और फिर वह उस महान तलवार को, उस बड़ी तलवार को एक बार खूब जोर से उठाता है और उसके ऊपर गर्दन पर उसकी प्रहार करता है, strike off his enemy's head मारता है। लेकिन जैसे ही उसकी गर्दन पर वह टच करती है और उसके गर्दन का, उसके बॉडी का खून, उसका ब्लड उस तलवार में लगता है, वह ऐसे पिघल जाती है। वेनमस ब्लड, वह जहरीला खून होता है, उस जहरीले खून में जैसे ही तलवार टच करती है और ऐसे लगता है जैसे वह स्टील ऐसे पिघल जाती है जैसे आग के सामने बर्फ पिघल जाया करती है। And only the hilt is left, केवल मूठ हाथ में रह जाती है उसके, और तलवार पूरी पिघल कर बर्फ की तरह नीचे गिर जाती है।
And taking the hilt and the head, उसका सर और वो तलवार की मूठ हाथ में लेकर के हीरो एंटर्स the ocean, समुद्र से वो बाहर निकलता है। लेकिन इससे पहले वहां पर किनारे पर लोग जो खड़े थे, जो उसको अंदर समुद्र में जाते हुए देख चुके थे, वे सारे लोग वहां पर खड़े होकर के इस बात का इंतजार कर रहे थे कि कब बियोवुल्फ बाहर निकल कर आएगा। लेकिन जो खून की उबाल अंदर से, खून के जो कतरे बाहर निकल करके आए समुद्र में, वो खून देख करके गांव वालों निराश हो गए। वो समझ गए कि बेवुल्फ की वाट लग गई है, राक्षस ने उसको मार दिया है, इसलिए सब अपने अपने घर चले जाते हैं। Waiting there for the Danes, see the ocean bubbles with the fresh blood, ताजा खून जब देखते हैं बबल्स में निकलता हुआ, though it was all over, सब खत्म हो गया था, with the hero and had gone home, और वो समझ गए उसका हीरो खत्म हो गया था और वो सब के सब घर चले जाते हैं। अब बेवुल्फ का है नहीं भाई, वो हीरो है। अब राम चरित मानस सुन रहे हो तो का रावण थोड़ी जीतेगा, रावण थोड़ी जीतेगा, राम ही तो जीतेंगे, है ना। देखो, and there they were mourning in Heorot, और वहां जाकर के देखता है कि डेंस के लोग वहां हेरोट में बैठे हुए सब विलाप कर रहे थे, बेचारे रो रहे थे। When Beowulf returned with his monster's head of Grendel carried a spear shaft, भाले की नोक में सर लगा करके उस राक्षस का बेवुल्फ एक वीर पुरुष की तरह वहां आता है। ऑफ his stoutest followers, अपने बहादुर जवानों के साथ 14 के 14 वापस आ गए थे साथ। हाँ, बेवुल्फ हीरो है बिल्कुल। In the last part of the poem, आखिरी में the another great Beowulf, एक और महान गाथा है। Beowulf is now an old man. अब जो थर्ड पार्ट और लास्ट पार्ट इसका शुरू हो रहा है, सेकंड पार्ट और लास्ट पार्ट इसका शुरू हो रहा है, उस कविता में वहां देखते हैं हम बेवुल्फ 50 साल अपने जीवन के वहां पर शासन करने के बाद, अपने प्यारी प्रजाजनों के साथ रहने के बाद, he has overcome every enemy, सारे दुश्मनों को जीत कर वहां राज्य कर रहा था। But one a fire dragon, एक बचा था जो फायर ड्रैगन था, उसके अलावा सबको उसने जीत लिया था। Keeping watch over an enormous treasure hidden among the mountains, पर्वतों में छुपे हुए बहुत महान खजाने को वह रक्षा करता हुआ वहां पर वो ड्रैगन था जो आग उगलता था अपने मुंह से। अचानक एक आदमी वहां पर टहलता हुआ जाता है। One day wanderer stumbles upon the enchanted cave, उस आकर्षण से भरपूर गुफा की तरफ चला जाता है एक व्यक्ति, और entering takes a jewelled cup while the Fire Drake, वो जो ड्रैगन था वहां वो सो रहा था, तो उसने एक कप उठा लिया, ज्वेल से लगा हुआ, ज्वेलरी से बना हुआ वो कप उठा करके ले आया। That same night, उसी रात जैसे ही वो ज्वेल लेकर के चला आता है ड्रैगन के सोते समय, ड्रैगन जब उठता है तो वो सूंघ कर पता लगा लेता है कि वो कोई बंदा आया था, कुत्ते की तरह वो उस बंदे के पीछे पहुंच जाता है। बर्पिंग, बेल्चिंग फोर्थ फायर, आग उगलता हुआ अपने मुंह से, एंड स्मोक और धुआं उगलता हुआ, rushes down upon the nearest village, आसपास के गांव में वो दौड़ मचाता है इधर से उधर, leaving a trail of death and terror behind him. Again Beowulf goes, फिर बियोवुल्फ की बारी आई मारने के लिए, उसको जाने के लिए। अब वो 50 साल और उम्र उसकी बढ़ गई है और बहुत वो वृद्ध हो गया है, लेकिन अपने पीछे मृत्यु का तांडव मचाता हुआ जब देखा उसने ड्रैगन को, goes forth to champion his people, अपने लोगों के लिए वो चैंपियन बनने के लिए फिर से एक बार मैदान में आता है। As he approaches the dragon cave, he has presentimate that death lurks within him. वो ऐसा प्रेजेंटीमेट होता है उसको, प्रेजेंटीमेट का मतलब इंट्यूशन होते ही एक अंदर से उसके खतरे की घंटी अंदर बजने लगी और उसको लगा कि शायद यही तो मेरी मृत्यु नहीं लिखी है और शायद लर्क कर रही है, मेरी मृत्यु प्रॉल कर रही है, मेरी तरफ बढ़ रही है धीरे धीरे, मुझे इस गुफा में नहीं जाना चाहिए। हाँ, महाभारत वाली स्टोरी में ही तो है ये सब। <laughs> There is a flash of illumination, वहां एक बहुत तीव्र चमक थी, like that which comes to dying man, in which his mind runs backward his long life and sees something of profound meaning in the elemental sorrow moving side by side with a magnificent courage. बहुत ही साहस के साथ उसमें वो घुसा, लेकिन वहां का माहौल ऐसा लग रहा था कि एक साधारण व्यक्ति अगर उसके अंदर कोई जाता तो वो भय से कंपन करने लगता, लेकिन बियोवुल्फ एक महान योद्धा था, इसलिए उसे कुछ भी नहीं हुआ और वो बड़ी निडरता और करेज के साथ उस गुफा में घुस गया। Then follows the fight with the fire drake in which Beowulf wrapped in fire and smoke. फिर एक भयानक युद्ध होता है बियोवुल्फ और उस फायर ड्रैक यानी ड्रैगन के बीच में, और उसमें बियोवुल्फ पूरी तरह से फायर और स्मोक से भर जाता है, पूरी तरह से आग से घिर जाता है। और फिर help by the heroism of Wiglaf. Wiglaf इसका सबसे बेहतरीन सेनापति था, सबसे बेहतरीन साथी था, जो उतना ही वीर था जितना कि बियोवुल्फ खुद था। कोशिश बहुत करते हैं प्रथम बनाने की आपको। और wrapped in fire and smoke is helped by the heroism.
बहुत फ्लक्चुएट कर रही है लाइफ। बिल्कुल सही, एकदम क्लियर है, तो आफत कर दिया, बिल्कुल सही है, ठीक है, नहीं नहीं आप सही है, कोई दिक्कत नहीं। तो देखें Beowulf wrapped in fire and smoke, he is helped by, अपना जो उसका जो सिपाह सालार था, उसका जो सिपाह सालार था, अपने सिपाह सालार के हीरोइज्म की वजह से वह बच जाता है और आखिरकार the dragon is slain, और ड्रैगन को भी मार दिया जाता है। But the fire has entered Beowulf's lungs, लेकिन आग बियुल्फ के फेफड़ों में भर जाती है। And he knows that Wyrd is at hand. Wyrd old Anglo Saxon period में, टाइम में भाग्य को कहते थे कि उसका भाग्य अब आ गया है सामने, अंतिम समय उसका सामने आ गया और अब वो मर जाएगा, ऐसा उसको लगा। This is his thought, ये उसका विचार था। While Wiglaf removes his battered armour, जबकि विग्लाफ ने अपने शरीर से एक बैटर्ड बना, बिल्कुल एकदम टूट फूट गया था, उसका जो आर्मर था कुचल गया था, दांतों के द्वारा उसने बिल्कुल कुचल दिया था, बहुत बुरी तरह से घायल हो गया था, है ना। अब सब ठीक है। He sends Wiglaf into the fire drake's cave, फिर वो बाहर निकल करके फायर ड्रेक के केव में जाता है, कहता है जाके देखो उसके अंदर क्या क्या है। Who finds it filled with rare treasures, जहां बहुत विशाल खजाना, दुर्लभ हीरे जवाहरात मोतियों से भरा हुआ था। And most wonderful of all, सबसे सुंदर चीज जो वहां पर थी, वंडरफुल थी, अद्भुत थी, golden banner from which light proceeds and illuminates all the darkness. एक ऐसी चीज वहां पर पाई गई जिसके are par light निकल जा रही थी और बहुत बेहतरीन नजारा वहां पर उजाला वो दे रहा था। यानी वो मणि थी। क्या थी वो बेटा? वो मणि थी, मणि, मणि समझ रहे हैं ना, मणि, वह मणि थी। Little treasures. His mind is full of dying chief, लेकिन अब उसके दिमाग में ये चल रहा था कि उसका चीफ, जो उसका साथी है, उसका दोस्त, उसका सखा है, वह मरने वाला है। He fills his hands with costly ornaments, अपने हाथों में बहुत सारे वो गहने भर लेता है। और hurries to throw them at the hero's feet, और अपने हीरो के चरणों में फेंकने लगता है, पैरों की तरफ फेंकने लगता है। The old man looks with the sorrow at the gold, thanks Lord of all, हे सभी के देवता, सभी के भगवान को कहता है कि वो उनका धन्यवाद देता है, thank करता है और देखता है कि मेरे चरणों में खजाना पड़ा है, मैंने सारी चीजें जीत ली है, सब कुछ मेरे कदमों में है, ऐसा वो फील करता हुआ। That by death he has gained more riches for his people, उसने ये उसको लग गया कि अपनी मृत्यु के बाद भी वो छोड़ कर जा रहा है एक बहुत बड़ा खजाना अपने लोगों के लिए, अपने साथियों के लिए। And tells his faithful thane, और अपने लॉर्ड को, अपने साथी को, अपने सखा को बताता है, how his body snails shall be burned on the wellness of the headland peninsula। जो आज का पेनिनसुला स्थान है वहां पर वेलनेस उस स्थान का नाम है जिसको हेडलैंड के नाम से भी जाना जाता है। पेनिनसुला में, वहीं पर आज का पेनिनसुला, वहीं पर उसकी बॉडी को क्रैम्ड किया जाए, दफनाया जाए। हाँ, वो एक शहीद था बिल्कुल। Beowulf was still living when Vigolf sent a messenger. अभी वो जिंदा ही था, विगाल्फ ने मैसेंजर को भेजा हरिडली टू his people, अपने लोगों के पास। When they came, जब वो लोग आए, कथा कहानी चल रही है बिउल्फ की, they found him dead, और उन्होंने देखा कि वो मर चुका है। And huge dragon dead on the sand beside him, और वो बड़ा महान ड्रैगन भी, विशाल ड्रैगन भी उसी के पास बालू में पर मरा हुआ पड़ा पाया गया। One is tempted to linger over the details of the magnificent ending, the unselfish heroism of Beowulf. ये बिना स्वार्थ का जो साहसी कार्य उसने किया था उस पर सभी की निगाह थी। हर कोई अपनी कहानी में उस समाचार को, उस न्यूज को, उस खबर को, उस इंफॉर्मेशन को दुनिया तक पहुंचाना चाहता था। हर कोई अपने तरीके से बिउल्फ की कहानी को सुनाना चाहता था। Tempted to linger over the incident, उस घटना पर रुक करके, ठहर करके लोगों को बताना चाहता था। The great prototype model of King Alfred, जो उस समय, उस शताब्दी में, ये 7वीं 8वीं शताब्दी की कहानी है, उससे पहले 5वीं शताब्दी में किंग अल्फ्रेड जो महान योद्धा था उसके बराबर एक सिंबल मिल गया था बिउल्फ के रूप में लोगों को, जो वेस्ट सेक्शन में राजा राज करता था 871 से 886 ईस्वी तक जो राज्य किया था, बहुत बेहतरीन राजा था वो। The generous grief of people ignoring gold, जो लोगों के लिए बहुत ही दयालुतापूर्ण भावना रखता था, बिउल्फ की बात हो रही है, और गोल्ड को उसने इग्नोर किया हमेशा, ज्वेल्स को, thought of the greater treasure they had lost, और वो समझता था कि उसके लोग उस खजाने से भी बड़ा खजाना है उसके लिए, और वो उनकी हमेशा परवाह करता था और उनके लिए अपनी जान को कुर्बान करने से भी पीछे नहीं हटता था, और उनके लिए किसी भी मुसीबत से वो लड़ने के लिए हमेशा तैयार रहता था। किंग अल्फ्रेड के बाद ये दूसरा व्यक्ति था ऐसा। फिर लोगों ने उसकी याद में एक माउंड, एक मिट्टी का ढेर मेमोरियल के रूप में एक छोटी चट्टान पर बनाया बिउल्फ के साथियों के लिए, बिउल्फ के लिए, which Which would guard every returning mariner to steer a straight course of the harbor in the remembrance of his dead hero. अपनी उस मृतक हीरो की याद में उस जगह पर हर एक मारिनर जो समुद्र में यात्रा करके अपनी पूरी करके वहां होता था उसको प्रणाम करता था, और वो उन्हीं की प्रेरणा के लिए बेओवुल्फ की समाधि को वहां पर समुद्र के किनारे बनाया गया था। And the pure poetry which marks every noble line, but the epic is great enough and simple enough to speak for itself. वह खुद ही कहानी अपने आप में बहुत महान थी, बहुत साधारण भाषा में लिखी थी और लोगों तक पहुंचने में बहुत आसानी से वो लोगों के काम आती थी और लोग उससे प्रेरणा स्रोत बनाते थे अपना। Search the literature of the world, जब भी आप गूगल पे या कहीं भी सर्च करोगे लिटरेचर ऑफ the world तो सबसे पहले बेओवुल्फ की कहानी ही आपकी स्क्रीन पर आएगी। Concerning the history of Beowulf, a whole library has been written. एक पूरा पूरा लाइब्रेरी ही बेओवुल्फ पर लिखी गई, गाथाएं इतनी सारी। And scholars still differ to radically for the expresses of positive judgment. This much however is clear that there existed the time the poem was composed of various northern legends of Beowa, a half divine, और बाद में वो various northern legends में बियोवा के नाम से फेमस हुआ यही बियोवुल्फ, जिसको हाफ डिवाइन, अर्ध ईश्वर कहा गया था, हीरो कहा गया उसको। और ये मॉन्स्टर ग्रैंडल राक्षस की कहानी और बियोवा की कहानी यानी बियोवुल्फ की कहानी बच्चे बच्चे की जुबान पर आ गई नॉर्दर्न आयरलैंड। एनोनिमस राइटर के लिए हैट्स ऑफ, यस बिल्कुल बहुत शानदार है बेटा। The letter has been interpreted in the various ways, sometimes as the bear and the malaria of the Mars of the land, ये कहानियां पर लिखी है। और for those interested in symbols of simplest interpretation of these myths to regard Beowulf's successive fights, लगातार जो युद्ध पर युद्ध करता रहा उन सबकी कहानियां लोगों तक पहुंचाई। The three dragons as the overcoming, पहली कहानी ये थी। दूसरी कहानी में overcoming by the danger of the sea, लोगों को डेंजर ऑफ the सी से परिचित करवाया, समुद्र में क्या क्या जानवर हैं, कैसे कैसे किनसे निपटना है, ये सारी पूरी स्कूल ही बन गया था बियोवुल्फ और लोगों के लिए प्रेरणा स्रोत बन गया था। तो पहली कहानी उसकी क्या थी? तीन ड्रैगन से उसका पार पाना, मारना उनको, इसके बाद समुद्री यात्राओं पर उन पर कठिनाइयों पर जीत पाना, और which was beaten by the dikes. Second, जो डाइक्स माने जो बांध बने हुए थे, जो किनारे पर बांध, उनसे कैसे भिड़ना है, किस तरह से बाधाओं को पार करना है, समुद्र में तैरना है, समुद्र में अपने एग्जिस्टेंस को बनाए रखना है, ये सारी सारी कहानियां बियोवुल्फ के बारे में लोगों तक प्रचलित हो गई। सेकंड जो दूसरी थी conquering of the sea itself, समुद्र पर ही विजय प्राप्त करने की कहानी के रूप में फेमस हुई बियोवुल्फ की कहानी। When men learn to sail upon the third, और उसी कहानी से समुद्र पर जीत पाने की कहानी से लोगों ने प्रेरणा पाई कि कैसे समुद्र में जाकर के बियुल्फ की तरह बना जा सकता है और समुद्र की बाधाओं को पार किया जा सकता है। और जो तीसरी कहानी थी the conflict with the hostile forces of nature, प्रकृति की जो होस्टाइल फोर्सेस थी उनके विरुद्ध कैसे बियुल्फ ने अपने आप को सर्वाइव करके रखा था और किस तरह से वो प्रकृति की चीजों से लड़ करके और खुद को कितना समझदार और कितना बलवान बनाया था। उसने प्रकृति की चीजों को समुद्र में झेला था, उनके साथ रहा था, उनके साथ खेला था, उनके साथ तैरा था, उनके साथ पला और बढ़ा था। प्रकृति की चीजों पर भी उसने अपने आप को काबू पाया था, अपने आप से काबू पाया था। और which are overcome at last by the man's indomitable unconquerable। ये जो इंडोमिटेबल चीजें थी, इंडोमिटेबल बहुत बढ़िया वर्ड है, इसका मतलब अनकॉन्करेबल, जो प्रकृति की वो अनकॉन्करेबल चीजें थी जो बाद में मनुष्य सीख पाया। कहानी की प्रेरणा उसको बियुल्फ की कहानी से मिली कि कैसे बियुल्फ ने समुद्र पर विजय प्राप्त पाई, कैसे किस तरह से टेक्निक से बल के और आत्मबल के आधार पर उसने राक्षसों का वध किया, किस तरह से उन्हें ड्रैगन्स को उसने मारा। ये सारी कहानियां लोगों में पूरी तरह से विख्यात हो गई पूरे इतिहास में। All this is purely mythical, ये पूरी तरह से मिथिकल था। मिथ वह होती है जो एक कहानी के रूप में होती है और हम उसको इतना सच मानते हैं कि जैसे वो कभी इतिहास में घटित हुई हो, तो उसको हम मिथ कहते हैं। तो ये मिथिकल स्टोरी जो बन गई, but there are historical incidents to reckon with. यहाँ पर कुछ हिस्टोरिकल इंसिडेंट्स भी हैं जो इससे मेल खाती हैं। About year 520 a certain northern chief called by the chronicles, वहां पर एक चौची लैकस, जो कि generally identified with the Hygelac of the epic. Hygelac of the epic, Hygelac कौन था? ये मिड 400 ईस्वी में इसका जन्म हुआ था। ये सन था हेरथल का, जो किंग है गीट्स का। गीट्स का राजा जहां से बियुल्फ बिलोंग करता था, उसके बाद में बहुत सारे ऐसे राजा वहां पर आए जिसकी कहानियां बियुल्फ से प्रेरित बताई गई, और वो सब उसी देश के निवासी से जहां पर गीट्स नाम का राज्य, गीट्स नाम की जाति से, जनजाति से, जिस जाति से बियुल्फ आता था। उसके बाद बहुत सारे महान लोग वहां पर हुए। When Hygelac was young, his older brother Herebald, जब हैजिलॉक बहुत छोटा था तो उसका जो सबसे बड़ा वाला भाई था, तो यहाँ ओल्डेस्ट का यूज किया गया, मतलब चाचा का लड़का था, एल्डेस्ट नहीं था। वो हेयर बेल्ड था उसका नाम, was accidentally killed by his other brother. एक और दूसरा भाई था उसके द्वारा वो धोखे से मार दिया गया, इसका बड़ा भाई हेजाल का। तो जिसका नाम था हेथसिन। हेथसिन जो कि एक आर्करी में मारा गया, हेथसिन के द्वारा आर्करी में मारा गया। आर्करी का मतलब है धनुष बाण में, धनुष चलाया, बाण चलाया उसने और वो बाण गलती से जाकर के उसको लग गया। ये कहानी वहां पर बहुत पॉपुलर थी। Led a huge plundering expedition, और वही व्यक्ति जिसको हैजलाक के नाम से जाना जाता है, ये जिसके बारे में आगे बताया गया, जिसके बड़े भाई को एक और भाई के द्वारा आर्चरी में मार दिया गया था, हैजलाक, उसने क्या किया, उसने प्लंडरिंग यानी लूटने के लिए बहुत लंबी यात्राएं की, एक्सपेडिशंस की, अप the Rhine, Rhine नाम की नदी जो कि वेस्टर्न यूरोप में राइजेज इन the, जो ये येलो कलर से लिखा है ये अलग से मैंने डाला है यहाँ पर, ये जेलोंग ने नहीं लिखा है, ठीक है ना, टेढ़ा करके जो लिखा है, राइन तक उन्होंने लिखा था, इसके बाद मैंने इसको डाला है यहाँ पर आपको समझाने के लिए। राइन एक नदी है जो वेस्टर्न यूरोप में है और उसके आसपास के जितने भी स्विस आल्प्स की पहाड़ियां और 820 मील तक जो बहती है नदी, ये नदी के बारे में बताया गया। तो इस नदी के आसपास जितने भी कंट्रीज थे, जितने भी देश थे, जितने भी कस्बे थे, उन सभी को लूटने के लिए एक एक्सपेडिशन किया, एक बहुत यात्रा लंबी की। After a succession of battles, बहुत सारे युद्ध जीतने के बाद, he was overcome by, ये उसी के वंशज था, हैजलाक की बात हो रही है, by the Franks, he was overcome by the Franks. फिर बाद में वो फ्रैंक्स के द्वारा पराजित हो गया सबको लूटने के बाद। और ये फ्रैंक्स कौन थे? The Franks were group of Germanic people, ये जर्मन के रहने वाले लोगों का एक ग्रुप था, whose name was first mentioned in the third century, तीसरी सेंचुरी में जिसका नाम मेंशन किया गया था रोमन सोर्सेस में, एंड एसोसिएटेड विद ट्राइब्स, ये उन ट्राइब्स से संबंधित था जो lower Rhine and the Ems river के बीच में रहती थी, निचली घाटी में। तो वहां से जो संबंधित लोग थे फ्रैंक्स थे, और उन्होंने ही हैजला को अंत में हराया एक बड़े युद्ध में। बहुत बहुत सब गजब चीजें हैं जो आप पढ़ रहे हो ऐसी ना, ये सारी चीजें सब आपको हम पढ़ा डालेंगे, ठीक है ना। चलो, but and now we enter the legendary region once more, not until gigantic nephew of Havelok. फिर एक बार हम एंटर करते हैं उस लेजेंडरी रीजन में एक बार और, not until, तब तक नहीं जब तक gigantic nephew of Havelok had performed heroic feats of valour. ये हैजलॉक का बहुत बेहतरीन कारनामा सामने नहीं आया था। And had saved fragments of the host of the marvelous feat of swimming, और उसने भी बहुत बड़े बड़े कीर्तिमान स्थापित किए, फीट्स माने गुण, क्वालिटीज दिखाई, किसकी? स्विमिंग की, समुद्र में विजय पाने की।
The majority of scholars now hold that these historical events and personages, personages माने वीआईपी, उस समय के जो पर्सोनेजेस थे यानी वीआईपी लोग थे, उनका जो कलेक्शन है were celebrated in the epic, वो इस एपिक में सेलिब्रेट किए गए हैं बियोल्फ में। बट सम स्टिल असर्ट, लेकिन कुछ अभी भी स्वीकार करते हैं इस बात को, that the events which gave a foundation of Beowulf, वह एपिक बियोल्फ के जो फाउंडेशन बनती है occurred wholly on English soil, जो अंग्रेजी भूमि पर पैदा हुई, where the poem itself was undoubtedly written, जहां यह निश्चित रूप से यह पोएम ही लिखी गई है। बात समझ में आ रही है? हाँ हाँ। तो अब यहां तक कल विडसिट से शुरू करेंगे, है ना। ये यहां तक आप पढ़ लीजिएगा, किताब ले लीजिएगा, और फिर विडसिट से शुरू करेंगे यहां से कल। बस इतना और पढ़ाएंगे, इसका थोड़ा सा बता देंगे बस। तो ईच फुल लाइन देयरफॉर कैसी लिखी है, ठीक है ना, किस तरह की भाषा है, किस तरह का एक्सेंट है उदारा उसका अगर आपके पास ना हो तो हम पीडीएफ आपको भेज देंगे, आप रीड जरूर करिएगा। तो ये बियोल्फ यहां पर खत्म हो गया है और अब हम विडसिट से शुरू करेंगे, जो दूसरी एक बियोल्फ के बाद एक बहुत बेहतरीन पोएम है, जो स्कॉप के द्वारा गा गा करके सुनाई जाती थी, और ऐसी गाए जाने वाली किताबों, गाए जाने वाले गीतों को स्कॉप के द्वारा गाए जाने वाले, गीडमैन के द्वारा जो गाए जाने वाले गीत थे, उनके बारे में आपको बात करेंगे। और ये सारा कलेक्शन बियोल्फ है, गिडसिट है और फेरर है, बहुत सारी और भी कविताएं हैं। ये सभी की सभी कविताएं जो एंग्लो सैक्सन पीरियड में और ओल्ड इंग्लिश पीरियड में है, ये सारी की सारी एक्स्टर बुक में संभाल के रखी गई हैं। किसमें? एक्स्टर बुक में। कहीं लिखा है? हाँ, ये only in the Exeter book. ये सब किसमें संभाल के रखी गई है? ट्रेवलर्स सॉन्ग है, है ना, और विडसिट है, इसका नाम ही ट्रेवलर्स सॉन्ग है, यानी गवैया, वो दुखी आत्मा जो मांग मांग के खाता है, इधर से उधर गाता रहता है, और ऐसे कहानियों का एक संग्रह है विडसिट, जो एक्स्टर बुक में मैन्युस्क्रिप्ट की तरह संभाल के रखा गया है ओल्ड स्क्रिप्ट में। Poetry compiled the latest 10th century, और ये एक्स्टर बुक 10th century में सामने आई थी, और उसमें उससे पहले की जितनी भी कविताएं थी उन सभी को संभाल कर रखा गया था। हाँ, बुक है तो बढ़िया सा आराम से उसको रीड करते रहिए, पीडीएफ हम एक बार अभी भिजवा देंगे, ठीक है। तो चलते हैं, कल मिलते हैं फिर, ठीक है। कल और एक चीज सुन लो, कल सुबह की क्लास तो होगी, और कल मुझे चुनाव में ड्यूटी के लिए मशीन चलाने सीखने जाना है। पीठासीन आपको भी बनना पड़ेगा जब आपकी नौकरी लग जाएगी, अभी तो हम ही से काम चलाइए। तो कल शाम की क्लासेस शायद ना हो पाए, ठीक है ना। और आ जाएंगे अगर 7-8 बजे तक आ जाएंगे तो थोड़ा 10-15 मिनट आधा घंटा आराम करके रात की क्लास ले लेंगे, और अगर ज्यादा लेट आए तो फिर नहीं हो पाएगी शाम की क्लास, सुबह की क्लास होगी अपने समय पर, ठीक है ना। Thank you.